चोपाटी पर मैलाओं ने मैलाओं ने मैलाओं को और बच्चों को उत्पिडन से बच्चने की दीद जानकारी बच्चों को और मैलाओं को बताए कई मैत्पूर्ण बाते हैं देश में दिन बर दिन मैलाओं पर बढ़ते जा रहे अत्याचार उत्पेड़न के बारे में जमेर की मैलाओं क्या सोचती है क्या कहना है इसको लेकर आज हमारी मीडिया ने ने से बात चीत की च्योपाटी में मैला कॉंगरेश अद्यक्ष सबाखान वे कही मैला उपस्ती तुई और उन्होंने च्योपाटी पर पहुचने वाली मैलाओं से बात के और उन्हें इस मुद्धे पर गैंता से सोचने की बात कही मैला कॉंगरेश अद्यक्ष सभाखार ने कहा कि जिस तरीके से देश में दिन बद दिन मैलाओं पर अत्याचार बढ़ता जा रहा है और हिंदुस्तार मैलाओं के लिए खतरनाक देशों में सबसे उपर आ चुका है इस समय मैं माता पिता को अपने बच्चों पर ध्यान देना होगा लड़कों को भी अच्छी परवरिश देनी होगी कि वे अपने मन में गंदे विचार ना लेकर आ है क्योंकि 15-16 साल की उमर ऐसी होती जब लड़का और लड़की दौनों को एक साथ पढ़ना होता है करे काम एक साथ करने होते हैं लेकिन इस दौरान में अपने दिमाग में गलत सोच ना लेकर आ है इसके बारे में अपने बच्चों को माता पिता को समझाना चाहिए ताकि इस देश में मैलाओं में जो भे है वे खतम हो सके इंप्लीमेंट साथ दंग से नहीं हुआ है इंप्लीमेंट होना चाहिए और बहुत करी तरीके से अच्छे तरीके से होना चाहिए तब ही यह जो केस हैं बलाद कारके वो कम होंगे इसके अलावा मैं यह मानती हूँ कि पहले अपने आपको सुदारो अगर आप अपने आपको सुदारते हो तो आप समाज को सुदारते हो अपने आपको अगर कोई गलत होता हुआ देख रहे हो तो इसको आगे जाके उसको खतम करो कि नहीं यह गलत हो रहा है इसको सुदारो उसके बाद आप समाज की तरफ उंगली उठाओ, पहले अपने आपको सुधारों, ऐसे नहीं कि कोई एक्सिडेंट हो रहा है, कोई कांड हो रहा है, लोग सेलफी, वीडियो निकालना बंदाओ, वीडियो और सेलफी से चकर में आप जो बंदा मर रहा है, उसको आप नहीं द में ये डर है, और मैं कहते हूं कि मेरे भी अगर बेटी होती है, तो मुझे उसका देखना हो, उसका फ्यूचर देखना हो कि आने वाले टाइम में उसके साथ कुछ घटना न हो जाए, तो हर किसी इंसान को ये सोचना चाहिए, कि आने वाले टाइम में हमारे बच्चों के स इसकी सभी इंसान को अपनी सेफटी खुद करनी चाहिए और इसपेश्टी गर्स के लिए को लेकर हर सेक्टर के अंदर यह नहीं कि गर्स है तो उन्हें पीछे धकेला चाहिए घर हो चाहिए बाहर हो लड़कियों को पीछे ही देखा जाता है कम ही आका जाता है यह प्रिया शेहर में उठाने चीए जिसे कि आपके आचा रहे हो देखिए सोशल अवेरनेस जिसे हम सामजी जागरूपता कहते हैं यह हर इंसान के लिए आज की जरूरत बन गई है आवशक्ता बन गई है आप ही देखिए हम लोग जितने भी बड़े हैं बड़े पदों पर ह यह हम एंजियो चलाते हैं मैं उसकी डिरेक्टर हूं मैं पांच यह साथ की गैदरिंग भी डेखती हूं महीलाओं की आद्मी likely तो मुझेज़न को बुलाने की कोशिश करती हूं मैं समझाने की कोशिश करती हूं खासतोर dir बच्चियों को कि बेटा अपनी नजर अपनी इतनी पार्खी रखो कि तुम्हें कौन किस नजर से देख रहा है कहां तुम्हें चूने की कोशिश कर रहा है बैट टच गुड टच का उनको ग्यान बहुत जरूरी है दूसरी बात हमी सोचते हैं सारा ग्यान सारा एजुकेशन सिर्फ लड़कियों के लिए जी नहीं यह जुकेशन बहुत जरूरी हो गई है लड़कों के लिए भी क्योंकि बारा से पंदरा साल की जो नाजुक अवस्था है उसमें बच्चों का कोमल मन होता है आप उनको जैसा भी सिखाएंगे समाज उनको जो सिखाएगा वो उनके दिमाग में जरूर बैटेगा हमें उनको शुरू से बात बतानी चाहिए कि बेटा जमाना बदल रहा है आपको लड़कियों के साथ मिल करके पढ़ना भी होगा काम भी करना होगा सारे काम करने होंगे लेकिन तुम्हें दिल में यह रखना है कि तुम्हारे घर में भी बहन हैं मा हैं तुम्हारा माहौल परवरिश कैसी है वही नजर तुम दूसरी के बच्चियों के लिए रखो दिल में घंद की मत लाओ क्योंकि दिल में घंद की लाओगे तो समाज खराब होगा तुम्हारे एक के करने से दस को प्रेर ना मिलेगी इससे अच्छा है तुम समाज में वो पकर हो कि हाँ दूसरों को समझाने की तुम शमता रखो ये सब का जिम्मेदारी हम सब की बनती है और हमें ये काम रोज आना एक ना एक घंदे जरूर करना चाहिए